मैं सिर्शंकर सुकल, कंप्यूटर विज्ञान प्रवक्ता स्रीजगत पालर्नाथ दिवीदी इंटर्मीडियर्ट कालेज रामापुर कॉंडोर परताब गड़ के YouTube चैनल JPIC, Digital Study में आप सब का हार्दिक स्वागत करता हूँ एवं पढ़ाई की तरफ आपका ध्याना कर्शन चाहता हूँ कि आप अपने प्राप्त आउसरों का सुद उप्योग करते हुए अपने बहतर भविस्त के निर्माड हेतु इस चैनल का उप्योग करते हुए इस पर जितनी भी आपके विसे संबंधित वीडियोज हैं उसको देखें, मनन करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आपको जो है उससे हमेशा नित नवीन वीडियो विसे संबंधित मिलते रहेंगे हम आपको कंप्यूटर विसे की तरफ ले चल रहे हैं आप अपने कंप्यूटर विसे की बेहतर तयारी करने के लिए हम से वराबर जुड़े रहें हम आपको निरंतर वीडियो क्लास प्रदान करते रहेंगे आपकी पाठक्रम में पहला पाठ जो साफ्ट्वेयर से परिच्छा है इस पर आधारित हमने आपको अपने लेख के माध्यम से प्रस्ण स्रिंखला जो अतिलग उत्तरी के रूप में बहुवी कल्पी के रूप में थी हमने आपको प्लवध कराया उसे सम्मंधित विसेविंदू की भी जानकारी दी बिश्त्रित उत्री प्रस्न जहां से बनते हैं उन विशेविंदूओं को भी आपको हम लेक के माध्धिम से आप तक उस विशेविंदू को हमने पहुंचाया आईए हम एक नए आयाम की तरफ चलते हैं जहां पर आपको साफ्ट्वेयर से परिचे अपनी वीडियो क्लास के माध्धिम से करवाएंगे प्रिविद्यार्थियों आपसे आसा है उम्मीद है आप वीडियो को ध्यान पूर्वक सुने क्योंकि कोई न कोई पॉइंट ऐसा ना हो कि बीच से निकल जाए आप ना समझ पाएं इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से देखे सुने मनन करे और अपनी बेहतर तैयारी के लिए उस पर आधारित अपने नोट्स में बिंदों को सामिल करें प्रिविद्यार्थियों आपका पहला पाठ है साप्वेयर से परिचे कम्प्यूटर के लिए बहुत सारी आधारणाएं आते हैं हम सभी आधारणाओं की चर्चा समय समय पर करते रहते हैं अपने बिभिन वीडियोज में हम इस प्रकार की चर्चा आगे भी करते रहेंगे इस समय जो आपको समझने का महत्पून बिंदू है वहाँ है साप्वेयर से परिचे कम्प्यूटर की जो सारचना होती है वहाँ मुख रूप से दो आवयों को मिला कर होती है और एक महत्पून आवयों होता है यानि कि तीन आवयों उसमें जो है मुख रूप से होते हैं लेकिन अगर हम सादचना की बात करते हैं तो केवल दो होए वो उसके लिए महत्पूर्ण होते हैं पहला है hardware और दूसरा है software इस पार्ट में हमें hardware से केवल जानकारी थोड़ा सा प्राप्त करना है लेकिन software पर पूरी जानकारी प्राप्त करना है आईए software से परिचे के लिए हम आपको उसकी परिभासा बता दे software क्या होता है software एक आभासी आवयो है computer की सरचना का प्रिविद्यार्थियों आभासी आवयो से हमारा तात्पर है जिसकी virtual screen बनती है जैसे आप software को छूँ नहीं पाते हैं क्यों देख पाते हैं उस पर आप कारिकर पाते हैं उस पर आप output ले पाते हैं सब कुछ होता है लेकिन आप उसे छूँ नहीं पाते हैं इसलिए तो hardware की सरिंखला में नहीं है तो software जो है वहाँ आभासी होता है मने वर्चिवल स्क्रीन पर आधारित होता है software बिभिन प्रकार के प्रोग्रामों का सम्मूम होता है जिसके द्वारा विशेश एवं सामान कार्य किये जाते हैं बिभिन प्रकार के software का प्रियोग computer में बिभिन प्रकार के कार्यों के लिए होता है computer पर आधारी जितने भी प्रकार की कार्य होते हैं सबके अलग-अलग software होते हैं उन software की आधार पर ही वहाँ उसी प्रकार का कार्य करता है जैसे सबसे पहले अगर हम computer की सारचने में software को सामिल करना चाहें तो उसका सबसे महत्पूर्ण तीन तक्त्व है पहला तब तो है computer का boot एवं control होना boot एवं control सबसे पहले computer आपका start होता है computer start होने की प्रक्रिया booting कहलाते है इसलिए हम computer को start करना boot सब्द से भी जानते हैं और वह control भी होता है ऐसा नहीं है कि uncontrolled हम input देंगे उसका एक system है processing करेगा output देगा आपको इन सबों में विभिन प्रकार की प्रक्रियाएं होती है तो हम जो यह कह रहा हैं कि boot एवं control इसके लिए भी software की आवश्चक्ता होती है कौन सा software आपकी computer में लगता है operating system operating system operating system computer को boot एवं control करता है अब software की दूसरी आवश्चक्ता computer के लिए होती है कार्यानवयन जब हमारा computer active mode में हो जाता है तो वो किसी ने किसी कार्य को करता है यनि कि वो कार्यानवयन की स्थिति में होता है क्योंकि प्रियोग करता को उस पर निरंतर कार्य करने की आवश्चक्ता होती है इसलिए उसको software की आवश्चक्ता होती है तो जो कार्य करने से संबंधि software है वहाँ होते हैं application software application software के दूरा हम computer पर विभिन प्रकार के कार्य करते हैं प्रिविद्यार्थियों आपको बता देना प्रसंगिक होगा कि एक software से सब प्रकार के कार्य नहीं किये जा सकते हैं हम अलग अलग software से विभिन प्रकार के कार्य करते हैं जैसे note pad पर हम क्यों लिखने का कार्य करते हैं MS Word में हम word processing का का कार्य करते हैं प्रिविद्यार्थियों कंप्यूटर को प्रिविद्यार्थियों कंप्यूटर को software सुरच्छित रखता है उसके bargaining की बात नहीं मैं कर रहा हूँ जो आप file उसमें सुरच्छित किये हो वहाँ उसको सुरच्छित करता है क्योंकि प्रतेक file जो हम click करते हैं खुल जाती है उसके पीछे का कारण होता है कि उसमें execution code होता है वाइरस क्या करता है इसी execution code को attack करके नस्ट कर देता है तो जब हम click करते हैं तो file फुलेगे नहीं तो हम क्या करते हैं सामान निभासा में इसमें वाइरस आ गया वाइरस आने का सबसे मुख लच्छन क्या है आपकी file का execution code delete कर देगा नस्ट कर देगा तो computer को ऐसी सुरच्छा किया हो सकता होती है जो उसको utility software के द्वारा मिलती है तो तीसरा जो software होता है computer के लिए वा होता है utility software utility software क्या करता है computer में जो सुरच्छित file है जो computer में installed software है वह उन सब को सुरच्छित करता है इस प्रकार से हम बहुत सरल सब्दों में देखे कि computer के लिए तीन प्रकार के software किया हो सकता होती है operating system इसके द्वारा हम computer को boot and control करते है application software इसके द्वारा हम computer पर भी भीन प्रकार के कार करते है utility software में जो file सुरच्छित है जो software installed है उसकी सुरच्छा करते है प्रिविद्यार्थियों आपका जो पहला पाठ है वह जो है application software से सम्मंधित है आईए हम application software की चर्चा करें application software कम्प्यूटर को बिभिन प्रकार के कार करने की सुविधा प्रदान करता है हम जिस तरीके से यह कहते हैं computer बहुत कुछ कर सकता है लेकिन बिना प्रियोग करता के कुछ नहीं कर सकता तो वही पर हम दूसरी लाइद में यह भी कह सकते हैं कि प्रियोग करता बहुत कुछ कर सकता है लेकिन बिना software के computer पर कुछ नहीं कर सकता है साफ्ट्वेर नहीं होगा तो कंप्यूटर को बूट नहीं करा सकता है साफ्ट्वेर नहीं होगा तो कंप्यूटर पर कारे नहीं कर सकता है साफ्ट्वेर नहीं होगा तो कंप्यूटर में सुरच्छ जो फाइले हैं उसकी सुरच्छा नहीं कर सकता है तो हम इस प्रकार से क्या देख रहे हैं कम्प्यूटर की सरचना को केवल देख सकता है लेकिन कुछ कारे नहीं कर सकता है इसलिए application software की जो आवस्चक्ता होती है वह जो है कम्प्यूटर पर विभिन प्रकार से कारे करने की आवस्चक्ता होती है हम जो application software होते हैं यह दो प्रकार के होते हैं एक होता है सामान उद्देशी application software दो प्रकार के होते हैं सामान उद्देशी होता है सामान उद्देशी समझ रहे हैं जिस साफ्ट्वेयर का प्रियोग बहुत सरल एवन सामान उद्देश को पूरा करने के लिए प्रात्मिक उद्देश को पूरा करने के लिए किया जाता है उसे सामान उद्देशी साफ्ट्वेयर कहते हैं ऐसे साफ्ट्वेयर जो होते हैं वह कम्प्यूटर पर मूल भूत कार को करने की सुविधा प्रदान करते हैं इसे तक्नीकी भासा में standard application software कहा जाता है standard application software अर्थात ऐसे software जो सभी प्रियोग करता की आवस्यकता को एक विशिष्ट विशिष्टा के आधार पर पूर्ण करते हैं उन्हें standard application software कहा जाता है सामान उद्देश के software की स्रेणी में आते हैं जैसे हम notepide का प्रियोग कर रहे हैं तो notepide में जो विशिष्टा होंगी वही मेरे लिए भी है वही आप के लिए भी है वही तीसरे के लिए भी है वही चौथे के लिए भी है वही सब के लिए है notepide की एक विशिष्टा सारे प्रियोग करता के लिए एक जैसी है इसलिए उसको हम कहते हैं सामान उद्देशी अथ्वार, स्टेंडर्ड, अप्लीकेशन, साफ्ट्वेर इस प्रकार के जो साफ्ट्वेर होते हैं जैसे नोटपाइट, वर्डपाइट, MS वर्ड, MS Excel, MS PowerPoint साफ्ट्वेर के दूसरे प्रकार पर विशिस्ट उद्देशी साफ्ट्वेर, विशिस्ट उद्देशी साफ्ट्वेर इस प्रकार की जो software होते हैं वहाँ प्रियोग करता की विसिस्ट आवस्यक्ता की अमसार निर्मित किये जाते हैं हमारी विसिस्टा की आधार पर software का निर्माड होगा सामान विशेष्टा की आधार पर नहीं जो मेरी आउस सकता है उसके आधार पर इसे तक्नीकी भासा में कस्टमाइजड कस्टमाइजड अप्लीकेशन साप्वेयर कहा जाता है कस्टमाइजड का मतलब ही होता है कि हमें कुछ विशेष्ट आवस्चक्ता की पूर्त के लिए साप्वेयर की जरूरत होती है इसमें हम किसी बैंग के लिए निर्मिसाप्वेयर किसी कमपनी के लिए निर्मिसाप्वेयर किसी भीमा कमपनी के लिए निर्मिश आपवेर सरकार के लिए निर्मिश सापवेर संस्थान के लिए निर्मिश सापवेर इस सब सापवेर जो है Customized Application Software अथवा विशिस्ट उद्देशी सापवेर की स्रियणी में आते हैं इसमें क्या है सभी बैंकों की अलग अलग अवस्चेक्ताएं है सभी बैंकों का अलग अलग सापवेर है सभी संस्थान की अलग अलग अवस्चेक्ताएं है सभी संस्थान का अलग अलग सापवेर है सरकार की अपनी अलग अलग अवस्चेक्ताएं है उसका अपना अलग अलग software है हम क्या समझ पा रहे हैं यहाँ पर हमारी जो आवस्यक्ताइए हैं उसे क्याधार पर software है जैसे बैंक का जो करमचारी है वह जो software का प्रियोग करता है उसको हम आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारी आप क्या हो सकता है ऐसे नहीं है प्रिविद्यार्थियों यहाँ पर एक सबसे महत्तुपून बात आपको बता देना चाहते हैं आज कंप्यूटर की दुनिया में उसको लोकप्री बनाने का सबसे सरल और सहज तरीका साफ्टवेयर है कंप्यूटर को साफ्टवेयर ने एक नई दुनिया प्रदान की है हम अपने कारियों को कर लेते हैं साफ्टवेयर के कारण हम किसी कारे को बहुत सरलता पूर्व घर वैठे कर लेते हैं साफ्टवेयर के कारण हमें किसी आफिस के चक्कर नहीं लगाने पड़ते हैं भी देते रहेंगे एक यहाँ पर बता देना बहुत प्रासंगिक था कि साफ्ट्वेयर के कारण कम्प्यूटर को एक नई दुनिया में प्रवेश मिला जहाँ पर उसको बहुत सारी लोग प्रासंगिक था कि आज हम आपको पढ़ा रहे हैं आप घर बैठकर आलाइन वीडिय कारण यूट्यूब क्या है एक प्रकार का साफ्ट्वेयर है हम उसके माध्यम से आपको पढ़ा रहे हैं आप पढ़ रहे हो तो इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं कि जो सामाने उत्देशी साफ्ट्वेयर है वह प्रियोक करता समूह की आवस्चक्ता को ध्यान में रखकर बनाये जाते हैं और जो विशेष उद्देशी साफवेर होते हैं वह प्रियोक करता विशेष की आवस्चक्ता को ध्यान गत रखते हुए निर्मित किये जाते हैं आईए हम आपको इन्हीं एक एक बिंदूं की तरफ ले चल ला है हैं उसकी जानकारी आपको देंगे जो standard application software होता है यहाँ भी दो प्रकार का होता है standard application software दो प्रकार का होता पहला SDI इसे जो है single dimensional interface इस group का जो software होता है SDI group का जो software होता है उसमें केवल एक समय में एक ही file खुलती है इसलिए उसको single dimensional interface की स्रेड़ी में रखा जाता है जैसे notepad एक समय में केवल एक file खुलेगी दूसरी खुलेंगे तो पहली बिलूप तो हो जाएगी हट जाएगी दूसरा प्रकार का जो software है वहाँ है MDI इसे कहा जाता है multi dimensional interface multi dimensional interface जो MDI group का software होता है इसमें एक साथ विभिन प्रकार की file को हम खोल सकते हैं इसलिए इसे MDI group का software कहा जाता है MDI group के software में जितने भी software होते हैं उसमें एक से अधिक file हम खोल सकते हैं जैसे Microsoft Word एक से अधिक file कोल सकते हैं Adapt Photoshop एक से अधिक file कोल सकते हैं Microsoft Excel एक से अधिक file कोल सकते हैं प्रिविद्यार्थियों आज हम software से परिचय पराधार जो वीडियो क्लास आपको हमने प्रोवाइड कराया है उसमें मुख्य रूप से हम जो आपके पार्ट से सम्मान्धित भी सही बिंदु था साफ्ट्वेयर से परिचे जिसमें हम अप्लिकेशन साफ्ट्वेयर से परिचे आपका हमने करवाया है कल की कलास में आपको